केच केंदर हमने दो कनेट फोड़े हैं जिसमें मेल फीमिल का तो कंफर्म नहीं लें अच्छा आप लोगो बता तो इसी कंडिशन कैसे थी यह काफी बिमार हुआ हुआ था यह रैड आई यह यलो कलर के ऑस्टेन पैरेट हैं यह पट्टो से बिल्गुल तयार दो जो हैं आलगे वीवर्स हमने यह बड़ा फीजन टी परचेस कहता है लेकिन आप लोग देख सकते हैं कि मार्शालला से ट्रेन इतना चाहिए बिसमेले रिखमार रही मस्सलाव अलेकुम वीवर्स आप लोग देख रहे हैं जम्चेदास में इंफॉर्मेडिव चैनल मैं हूँ आपका मेजबान जहांजेब जम्चेद प्रग्राम को शुरू करते हैं लाकी बापर के इतनाम से बाकी तमाम हमारे घर मुस्लिम वीवर् एक बार पीर से हमारी टीम आप वीवर्स के तो हमें एक प्रग्राम के साथ पैश है मैंके शुचा क्यों ना आज आघएज है आज कर पार आजके बहुत बहुत जादा कर भी हैं तो प्रग्राम शुरू करने से प्हले मैं यह着 को बताना चाहोंगा आप लोग अपने से बह पीरा दिया करें, फिरूट्स दिया करें, और दिन के टाइम उनको ORS या केल्सी पिलाया करें, ताके वो डिहाइडरेट होने से महफूस रह सकें, और साथ साथ लू लगने से बस सकें, क्योंकि आज कल कराशी में बहुत जादा गर्मी है, आप लोगों पता तो वीवर्स के रमजान मुबारक का आज साथ वारोज़ा है, और ट्यूसडे के देने, तो मैंने सुचा क्यों ना, इस रमजान मुबारक के दिन में आप लोगों को घर के पैड़ दिखाए जाए, तो आज आप लोगों को घर के मुकमल पैड़ दिखाएंगे, जो जो फिंचे वगर हैं साथ आपको दिखाएंगे, और जो भी उनके साथ वाकिया है, वो आपके साथ शियर करेंगे, तो वीवर्स प्रग्राम शुरू करने से पहले, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करने चाहूँगा, आप लोगों को बताना चाहूँगा, कि हमारे एक वीवर फ्रांस है, जिनका नाम है, गुलजरीन अली सहाब, उनको बताता हूँगा, कि गुलजरीन सहाब जो है, जो फ्रांस हैं, वो उनकी तबिख थोड़ी नाजाज है, आप वीवर्स से तरफ़ास करता हूँगा, कि आप लोग उनके लिए दूआ करें, और हमारी टीम भी दूआ करती है, क एसे लोगो को एप्रिशेट करना चाहिए, कि उनकी खुद भी तबिख सही ने है, लेकिन फिर भी आप उनका उसला और उनकी हिम्मत देखें कि उनमें कितना जजबा है दूसरों की मदद करने के लिए, आप तमाम मुसलमानों से मैं दर्खौास करता हूँ, कि प्लेज करें, सबसे पहले तो आप लोगो को विवर्स गुलसर और अगन दिखाने जा रहा है, कुछ वाक्या दोते हैं, मैंने सुचा आप लोगो के साथ अपना जाती एक्स्पिरियंस शेयर के रहा है, तो यह आप लोग देख सकते हैं, आप लोगो बता दूँ विवर्स के हमारे विसलिंग करते हैं, सिंगिंग करते हैं, जब इसकी आवाज बचती है, तो यह गुंगुनाती है और आप लोगो बता दूँ कि इनकी आवाज ऐसी होती है, गुंगुरू की तरह, थोड़ी गुंगुरू टैप के वाज रहा है, और बड़ी खुपसरत लगती है इनकी हमने जब अगन को लेकर रहा है, तो हमने सुचा इसको गुलसर के साथ छोड़ देता है, तो यह एडजस होजएगा, क्यूंकि अगन जो बिल्कुल अकेला रह रह रहा था, तो हमने सुचा क्योंना इसको रख दिया जाय ताकि थोड़ सा एडजस होजए नर्विस नहों, तो हुआ यह कि इसने एक ही रात में चार गुलसर को इतना मारा मार मार के अच्छा खासा घायल करते, जिसके बाइस जो चार गुलसर थी विचारी एक्सपायर हो गए, तो हमने फॉरण अगन को अलग किया गुलसर से और अब इसको सेपरेट रखा है, तो आप लोग को बत तो विवर्स आप लोग को बता दूँ कि यह दोनों जो है अगन और यह गुलसर, यह जाधा तर जो है, यह कनेरी का जो दाना होता है, वो ही खाती है, और साथ साथ इनको इनकी जो फ्रेवर्ट डाइट है, खीरा शौक से खाती है, सलाथ पता खाती है, इनको फूर्ट जै तो थोड़ies से relax feel करती है, उसमें थोड़ा सा नश्णा होता है, तो फोड़ा सा relax feel कराते है और उसके बाद यह nervous होना बंद करते हैं, जब आपके mont अप बर्ड जो और बंद करने हो जाए है, तो फिर हो업 automatic functioning or whistling start करते हैं, तो बंके बीज़ एक technique है जो आपने तमाम अपने singing तो आपको जो बर्ट है वो सिंगिंग करना स्टार्ट कर दें तो बंक के भी ज्यादा तर सिंगिंग बर्ट को दिये जाते हैं और आप लोगों को बता दो कि समंदरी जाग यह भी दियाते बर्ट को अच्छा इसके दो तीन फायदें एक तो यह के कलचम भी प्रवाइट करत तो यह बहुत जरूरी होता है बर्ट के लिए आप लोगों ने लाजमी यह समंदरी जाग लगाना है अच्छा नाच्रल इंवैर्बंब्न में होता ही है कि उनको पत्थर बगज़ाते हैं वूडब्व गए तो नाच्रल इंवैर्मेंट पीज़ा को बं़ेते हैं लेकिन इ की सीहत मेंटेंडल अच्छ खच के दान है और तिल जो हैं तोटे से गरम होते हैं और इंकी सेहत के लिए बहुत जरुरी हैं तो आपने बी लाजम भी शहते vok ने के जो दुठेत करके इनको देना है ताकर इनकी सहते रहे और सासद आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग गर्मियों का टाइम पर इंको पानी देते हैं, पानी में ORS मिला देते हैं, केल्सी पिला देते हैं, ताकि इनके जो बाड़ी है वो डिहाइडरेट होने से महफोज रह सके, आईए अब आपको नेक्स में हम कनेर दिखाते हैं और कनेरी इस दिखाते हैं, और ये कनेरी का दाना खाते हैं, सलात पत्ता काते हैं, खीरा खाते हैं, इनको भी ये सब दिये जाते हैं, और आप लोग देख सकते हैं, माशालला कितिने एक्टिव हैं, अभी थोड़ी-थोड़ी सी आवास कर रहेते हैं, जब यहां पर रखे वेदे तो, अभी बिल्कुल कैमरा देखके नर्विस हो गई है, और यहां पर आप लोग देख सकते हैं, इस वाली फिंच के बारे में तो आप लोग अच्छी तरे केसी जानते हैं, जो करने रही हैं हमारी, यह काफी पुरानी करने रही है, तक्रीमें त बहुत द Cum Zaking करते हैं, लेकिन आप लोग को बता दूँ, इतनी अच्छी खाया by मैं कला जाते हैं, लेकिन इसका ओवाज काफी हärtारी सर्षाय कभी कला हुद हें, लेकिन इसी खाया ओऊड की बार, और इनको बिल्कुल मेंटेन करके रखते हैं और इनका कनेरी का दाना दिये जाता है सासदन को समंधरी जहां सलात पत्ता फुरूट्स वगर अच्छा आप लोगों को बता दूं वीवर्ड्स के आप लोगों ने लाजमी तौर पर आप लोगों को बार बार में इस चीज़ को मौसम के साथ चलते होते हैं वन आपना यसाद में चलते हैं ज्यादा तर आपने फूरूट्स बिल्क्रीं जहां आज और खरभृुजर चलता है तो यह चीज़ा आपने देनी हैं आईएव आपको फिंच मौझ एक हमारे पार फिंच मौझूद है और एक साहरा है जो उनके साथ वाकिय है वो भी आपको बताता है जी विवर्स तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक फिंच है और यह जाधा तर शौक से बारिक कंगी और रेड कंगी बहुत शौक से खाती है अच्छ है इसका हमने पेर रखा थे लेगिन हुआ यह कि इसके साथ जो फिमेल थी वो एकस्पायर हो गया यह पता नहीं कैसे हमने इसके साथ एक नेस्ट लगाया था है इनको आर्टिविशर जो ग्रास होती है वो दी थी तुरहोंने काफी जादा इसको तोड़ ताड़के यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लगता है कि हाँ इसका भी मौझूद मौझूद है यहाँ पर यह थोड़ी थोड़ी आवाज़े करती रहती है और यह भी कनेरी वाला दाना काती है लेकिन यह है कि इसको हम लोग भंके बीच देते हैं और इसको भी तिल वगरा इस्तमाल करवा सकते हैं आप लोग और इसक सकते हैं इसकद यह male है हलके पुल की सिंगिंग कर रहा है लेकिन इशालला इसके साथ female चोड़ेंगे कोशिश करेंगे कि बृइट करेंगे और अगर यह बृइट करेंगे तो आपके साथ result शेयर करेंगे इशालला अब आपको दिखाते हैं तीतर और चकूर जी वीवर्स तो इसको medication करवाई गए तो अल्ला के हुकम से काफी सेहत मंद हो चुका है अपने दानव अगरा खुद उठाता है लेकिन यह है कि अब इसकी यह है कि अभी भी थोड़ा सा सुस्टेस की अभी भी medicine चली है इन्शाले यह well condition में हो जागा जल से और इसके साथ आप लोग देख सकत करते हैं बहुत जोसरा करते और इनकी आवाजे में घंगे और यहां पर हमारे पास हमारे पास वाजनों डिश करे आ होते हैं खाते हैं घेरा उसके च्व कए और जो कॉन्हाना है दिये जाते हैं जिसमें सलात पता है ये शौक से खाते हैं खीरा बहुत शौक से खाते हैं और जो मौसमी फूर्ट्स होते हैं उनको दिये जाते हैं तो आप लोग देख सकते हैं माशालला सब की सहाथ इस वकात काफी अच्छी है और लास्ट में कि बाकी तीर्थ होगों को पिरेन कर दिन आधे बाकी तीतर बीसकी आवाइस ने के बाद जब यह इस्तार्ट होताइ अधिका। अब चकोर का थोड़ा से मैं आप लोग को और बतायता हूं, यह बाई नेच से थोड़े से वाइल्ड होते हैं, अच्छा आप लोग को बता हूं, वीवर्स के हमने चकोर काफी जादा इंक्यूटर से भी निकाल लेते हैं, हैचिंग करवा के, हमारे पास बहुत जादा चकोर अब आप लोग देख सकते हैं कि उनमें से काफी सारे चकोर तो मर गए जो हमारे घर की इंक्यूटर के चकोर ते वो सारे मर चुके हैं, और यह बाहर से आयता तो यह बहुत जादा देख भाल करनी पड़ती है, इनके लिए खासकर और इस का पानी तो लाजमी इस्तमाल सकें, क्योंकि काफी sensitive होते हैं मौसम के लहाज से, अब आईए आप लोग को एक Australian Parrot का पेर दिखाते हैं और साथ साथ एक मैना दिखाते हैं आपको, तो viewers आप लोग को बता दो के कुछ experiment करने के लिए हमने Australian Parrot का पेर रखा है, जो पट्टो से अब त्यार हुआ है, आप लो लुकुल तयार हुआ है, इनके लिए हमने यहाँ पर एक breeding nest लगा है, इंशाले बीरीट करेंगे, और इनको भी जादातर हम लोग fruits वगरे पर ही रखते हैं, अच्छा, birds को जादातर fruits देना जरूरी होता है, क्योंकि fruits में जादातर minerals होते हैं, vitamins होते हैं, जो हम एक artificial चीज से fruits से मिलते हैं, तो हम जादतर recommend करते हैं viewers को, कि आप लोग fruit ही इस्तमाल करवाएं, क्योंकि fruit में ऐसी ability होते हैं, कि इनके immunity system को भी boost करते हैं, इनकी breeding को भी maintain रखता है, इनकी सिहत को भी maintain रखता है, तो इसलिए fruits हम जादतर recommend करते हैं, यह अगर आप को artificial चीज से इस्तमाल करत हैं, तो आप लोग जादतर fruit इस्तमाल करवाए करें, ताके आपके birds रह सकें, अब आप लोग को दिखायता हैं, यहाँ पर एक मैना है, अच्छा, viewers यह है कि हमारे शायकें दोस्स जादतर इसको whistling के लिए पसंद करते हैं, लेकिन आप लोग को बताओं कि अगर इसको यह काफी जबर्दस whistling करती है, सुबह-सुबह, वाणिंग के टाइम यह बहुत अच्छी whistling करती है, इसकी whistling बहुत पसंद है हमें, अच्छा, viewers आप लोग को बताओं कि इसके आवाद बहुत जबर्दस होती है, इसको देखके और परिंदे भी शोर मचाना शुरू करते ह अच्छा एक बात आप लोगो बता दूं कि इस मैना की खास बात ये कि जहां कोई परिंदा बुलना स्टार्ट करेगा वहीं उससे कंपूर्टिशन करती है वहीं स्टार्ट करती है विस्लिंग करना और फुल कॉंपूर्टिशन करती है और कोशिश करती है उसी तरीके से यह अलफाजों को यह जो भी विस्लिंग कर रहे है उसी वह रिपेट करे तो इसके शरारते है तो अब आईए आप लोगो कुछ चुलबुले वर्ड्स भी अब देख सकते हैं माशाला से काफी अच्छा टेन होगे जब स्टार्डिंग में आया तो हाथ पर नी बैठा था नर्विस हो रहा था अच्छा वह रहा था आप लोगो बदाऊ के बर्ड्स होता है वह एज़स होने में तो पर सा ताम लेता है तो काफी जादा नर्विस हो इसका टार्गेट यह होता है बाहर आते ही सबसे पहले ही जाएगा उसके बाद यह कान नोचेगा बाल खेचेगा आँखों की तरफ देखेगा चश्में पर चड़ जाएगा और इसकी आदर बना आप लोगों को विवर्स के यह भी बहुत शरारती है अगर किसी बर्ट के वाज आ रही होते हैं तो फुल कंपरिशन करता ही है हालक इसके अवाज इतनी जादा है लेकिन फिर फुल टकर देता है आवाजे करता है और यह काफी फ्रेंट्ली है और थोड़ा-थोड़ा सा यह फ्लाइं टेम वे जैसे कि अगर आप लोग इसको दूर रख देते हैं औ यह भी सीख रहा है और यह इंशाला फ्लाइटेम हो जागा फुल और लडाई जगड़े में तो उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है कोई मुखाबल है नहीं है इंसान हार मान जाते हैं लेकिन यह हार नहीं मानता अच्छा वीवर्ट इन बर्ट्स को भी जादा तर आपने फ्र इसी फॉरान नजर होती है भाग के जाता है चाड़के चाय करते के खा कह रहा है और अकेले एकेले खा रहा है मुझे ने खिला रहा है यह इसकी शतालिया है अच्छा वीवर्ट आप लोग को बता दूं कि ऐसे बर्ट जो होते हैं आप लोग अवाइट किया करें कि यह चि बिल्कुल भी रिसेंटली पर्चेस कियें यह हमारे बड़े भाई जुनेत भाई का शौक है उन्होंने पर्चेस कियें तो आप लोग को बता दूं के कॉक्टेल का जो ब्रेडिंग सीजन होता है यह गर्मियों में ही ब्रेट करते हैं तो अब आप लोग देख सकते हैं कि ह इसमें को सिखाने में कोई इतनी जादा कोई खास एक्सपर्टीज नहीं है अगर आप लोग जैसे कॉक्टेल की ब्रेड लेते हैं अगर आप लोग उनके चिक्स को अपने हाथ से फेट कराते हैं उनको फ्रेंड़ी करते हैं तो यह अभी हमने रिसेंटली पर्चेस कियें इसमें दो पेर्ज हैं जिसमें एक फॉन कलर का है और एक चारकोल है और यह क्रिम की फीमेल है तो इनको आप सेपरेट करेंगे इनको बड़ा केज देंगे बेडिंग बॉक्स लगाएंगे फिर इंसे इंशालला रिजर्ट हासिल करेंगे और आप वीवर्स को दिखाएंग करें अगर कॉक्टेल का अपने हाथ लब इठा लें तो बस इससो घुस्ता आ जाता है और यह नराज हो जाता है अभी देख सकते हैं आप लोग के काफी घुस्ते में यह और इसके पास जागे उसको मानने की गोश्ट कर रहा है लास्ट में हमारे पास यहां पर एक टोट् करते हैं और साथ साथ ही सलात पता बहुत शौक से खाते हैं इनको आप लूसन भी दे सकते हैं लेकिन यह के सलात पता है इनकी डाइट होती है अच्छा वीवर्स आप लोग को बता हूं कि एक कैसे रह गया एक दो कच्वों को हमने चोटे केज के इंदर रखा आप लोग को चुओ आया और खामशी से एक कच्वे को निकाल के ले गया खा गया तो मैंने सुचे क्विन आप लोग को बता हूं ताके आप लोग वी अपने टोटाइस को सेफ करके रख सकें अच्छा चुओ ने पता नहीं कैसे टेक्निक लड़ाई मेरे समझ में नियाया कि इस पिंज और यह बिल्गुल प्यागता है लेकिन चुओ ने इसको पता नहीं कहां से निकाले लेकिन हमारे पास अभी सिर्वी एक ही टोटाइस बचा है अच्छा आप लोग को बता हूं कि काफी सिलो ग्रोथ होते हैं सालो मेंन का साइज बढ़ा होता है लेकिन अगर इनको इनको फ फिजर्ण्स बगर है तो वह नहीं सुच हो भी दिखाएं तो चलें उपर चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं तो वीवर्ड आप लोग देख सकते हैं कि यह कबूतर के एक पेर हमने रखावा है इसकी स्पीशी का तो हमें मालुम नहीं लेकिन कलर के वज़र से हमें का लुट्स वगर देते हैं और गर्मी के सीजन में गर्मी को ज़्यादर खीरा वगरा भी खिला सकते हैं आप लोग ज्यादा गर्मी और लूव अगर चलिए तो आप लिए तो यह आप देख सकते हैं यह मेरे खाल से मैल है यह सिलवर लेंटम है और यह बढ़ा हुचका है मा और यह बच्चा आयता हमाँ पर चोटा चीक आयता है इसको हमने पाल के बढ़ा किया इसको जादा तर फ्रूट्स खिलाए गए हैं इसने बाजरा खाया है लाल चावल खाता है शौक से और जो मुर्गियों का दाना होता है फीड वगर होती है शौक से खाते हैं तो अब द है और इसके आप फेस की रैडिश चेक कर सकते हैं कि इसे फेस पे कितना जादा रैडिश कलर है और इसके साथ जो फीमेल है आप लोग को बता दूँ कि लगवे की कंडिशन में आ गयती यह बड़े अडर्ल के साथ की फीमेल थी जो हमने इस मेल के साथ एड़्जस करी है औ लगवे की कंडिशन से बहार आ चुकी है और आप लोग को बता दूँ कि जो हमारे घर से निकलावा इसको भी लगवा हो गयाता है लेकिन आप लोग देख सकते हैं माशालला से अपने प्यारों पर खड़ावा और इसकी सिहत काफी अच्छी है इनको जादा थरम फूर्ट लगवे कंडिशन में आता है अपने लाजमी तोर पे उसको उंड़क खिलाना होता है और वह लगवे कंडिशन से बहार आए तो आप लोग देख सकते हैं कि इनके जब रिजल्ट आएंगे तो आपको दिखाएंगे लोग देख सकते हैं कि इंपोर्टेट वाइड ब्रामा है यह हमने छोटा चिक लिया था और अभी भी फुल अडर्ल मैचूर नहीं हुआ है यह भी पठा है और इंशाला जब यह बढ़ा हो तो दिखाएंगा आपको इसके कलर जाते हैं इसमें सिल्वर कलर आता है मुक्तलिफ कलर आते हैं और इनका साइस काफी बढ़ा होता है अ आप लोग जानते हैं सनीगाल के दोख हमारे पास थे जो आपस में पेरिंग कर चुके थे तकरीबर इंके रिजल्ट आने वाले थे लेकिन हुआ यह कि एक सनीगाल ने चलाकी से पिंजरा खोला और निकल के भाग गया आजाद होने के बद उसमें वापस आने की तो बहुत कोशिश करें लेकिन वापस निया सकते है लेकिन हमारे पास रहे इसका में बता निंए मेल अविशालने कारें लिए CEO करें कि हमने एक बड़ी कालल्न ही बनाई है कबूतरों के लिए जिसमें हमने मुकतलिफ कबूतर रखे हैं जिसमें हमने फ्रिल बैग रखे हैं चुवा छंदन रखए हैं किंग साइस के रखए हैं और सब्सक्राइब हैं इनको रृट को इह जाते हैं उह सीर देंगे अगर इनके रिजल्ट आएंगे तो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे तो आप लोग को बतातों वीवर्ट की यहां पर एक पेर बन चुका है जो अभी ब्रीट भी कर रहे हैं सुखत चुछ चंदन और एक वाइट कलार का पूतर है जिन्होंने पेरिंग कर लिए अपस में अ अगर वह भी पेरिंग करेंगे और फिर जब रिजल्ट आते जाएंगे तो आपको वीडियो में हम रिजल्ट दिखाते रहेंगे तो वीवर्ज यह देख सकते हैं आप लोग कि यह एक फीजन्ट है यह जो फीजन्ट है इसके साथ हमने फीमेल छोड़ी वी थी तो इनकी प परचेस किया था हाला कि वीवर्ज हमने बड़ा फीजन्ट है लेकिन आप लोग देख सकते हैं कि माशाला से ट्रेन इतना अच्छा हुआ हुआ है कि इसके पर अभी पूरे हैं लेकिन यह कहीं बार आजाद भी हो चुका है लेकिन यह कहीं भागा नहीं और यह देख सकते ह इस इसके साथ भी फीमेल हम लोग लगाएंगे और इनसे ब्रीड हासिल करेंगे आप लोगों बतानों वीवर्ज कि हमने भी जादा तर हमारा भी फोकस बर्च के तरफ इसले नहीं हो कि हमारा घर जो अभी चुटे केजिस दिया है आप लोग देख रहे होगे कि हम लोगों है अभी वो सिंगल है इंशाला उनके साथ फीमेल चोड़को उनसे ब्रीड लेंगे कोशिश हमाली होती है कि हम बर्ट से ब्रीड हासिल करें ताके हमारा तजर्बा जो भी वो आपके साथ शेयर करें आप लोगों को बता है किस तरीके साब दोगों कि सेप्टी करने कि कौन कौसी चीज़ें को देनी है ताके वो ब्रीड फास करें और सिहत मन रहें तो यह हमारा मोटिव होता है कि आप लोग को इंफर्मेशन प्रवाइट करें तो उमीद करता हूं कि आज की इंफर्मेटिव वेडियो आप वीवर्स को पसंद आए होगी लास्ट में फिर एक दफ लोग कबूल फर्माएं आमेन जजाकर लग अल्ला हाफिस